सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Sadhna gold को और पाएं वीडियोस सबसे पहले। bell icon दबाना ना भूलें।
प्यारे श्रोताजनों, इस दुनिया में चार प्रकार के लोग होते हैं। एक जिसके पास दिल भी है और बुद्धि भी है, जो दिल वाला है और बुद्धिशाली भी है। और दूसरे प्रकार का आदमी जिसके पास दिल है, दिल वाला है। तीसरे प्रकार का आदमी जिसके पास केवल बुद्धि ही है, दिल नहीं है। और चौथा प्रकार का आदमी जिसके पास दिल भी नहीं है और बुद्धि भी नहीं है। दिल वाला आदमी और बुद्धिशाली आदमी में इतना फर्क होता है कि दिल वाला आदमी दूसरे का सुख सोचता है और केवल बुद्धिशाली आदमी अपना ही सुख सोचता है। दिल वाला आदमी कभी धोखा खा जाता है, क्योंकि केवल बुद्धिशाली आदमी धोखा देता है। दिल वाला आदमी कभी किसी को धोखा नहीं दे सकता। दिल वाला आदमी हो और बुद्धिशाली भी हो तो सोना में सुगंध मिलती, मिल गई, क्योंकि जैसे भगवान कृष्ण थे वो दिल वाले भी थे और बुद्धिशाली भी थे। किसी से धोखा खाते भी नहीं और किसी को धोखा देते भी नहीं। दिल वाला आदमी और बुद्धिशाली आदमी में इतना फर्क रहता है कि दिल वाला आदमी हमेशा दूसरे की भलाई सोचता है। एक गरीब का लड़का था और सड़क के किनारे खड़ा था। वहां से एक बीएमडब्ल्यू कार निकली, तो एक गरीब का लड़का एक नज़र से वो कार की ओर देख रहा था। कार आ रही थी, एक नज़र से वो कार की ओर देख रहा था। अपने पास से कार गुजरी, फिर आगे गई तो भी एक नज़र से देखता ही रहा। कार का जो मालिक था, स्वयं ड्राइविंग कर रहा था, उसने उस लड़के को देखा तो सोचा कि ये लड़के को गाड़ी में बैठने की इच्छा है, भला आदमी था। गाड़ी खड़ी कर दी, रोक दी और गाड़ी को वापस लेकर आया। और गाड़ी के मालिक ने एक गरीब के लड़के से कहा कि क्या बेटा तुम गाड़ी में बैठना चाहते हो? तो कहा कि हाँ, मैं बैठना चाहता हूँ। ये लड़का तो कभी साइकिल पर भी नहीं बैठा था, गाड़ी में बैठने की तो बात ही कहाँ, और ऐसी भी बीएमडब्ल्यू गाड़ी। तो वो भला आदमी था गाड़ी वाला, उसने उस लड़के को अपनी गाड़ी में अगली सीट पर ही बैठा दिया। जब गाड़ी चलाने लगा तो लड़के ने पूछा कि ये गाड़ी की कीमत कितनी होती है? तो मालिक ने कहा कि मुझे एग्जैक्ट पता नहीं है, क्योंकि मेरे बड़े भाई ने मेरे जन्मदिन पर ये गाड़ी मुझे भेंट में दी है।
तो एक गरीब का लड़का गहरी सोच में उतर गया, सोचने लगा। तो गाड़ी के मालिक ने सोचा कि ये लड़का सोच रहा होगा कि मेरा बड़ा भाई मुझे भी कब ऐसी गाड़ी भेंट में दे। तो मालिक ने कहा, गाड़ी वाले ने कहा कि क्या बेटा तू यही सोच रहा है कि तुम्हारा बड़ा भाई तुमको कब ऐसी गाड़ी भेंट में दे? तब गरीब के लड़के ने कहा कि ना, मैं ऐसा नहीं सोच रहा हूँ, मैं यह सोच रहा हूँ कि मैं इतना बड़ा भाई कब होऊंगा कि जब मेरे छोटे भाई को मैं ऐसी गाड़ी जन्मदिन पर भेंट में दूँ। ये दिल वाले आदमी की बात होती है। कभी-कभी आदमी गरीब होता है किंतु दिल वाला होता है। जैसे शबरी थी तो गरीब, किंतु दिल वाली थी तो भगवान राम सामने से उनकी झोपड़ी पर गए। गोपियाँ गरीब थी किंतु दिल वाली थी तो भगवान कृष्ण ने उनको बहुत सुख दिया। जो आदमी दिल वाला होता है वही सबको प्यारा लगता है, वही इस दुनिया में अजर अमर होता है। इसलिए केवल बुद्धि से काम मत लेना, दिल भी चलाना। और बुद्धिशाली को केवल गिनती ही आती होती है, समर्पण नहीं होता है। जैसे कि सीता जी थी तो सीता जी दिल वाली थी। वनवास तो राम को मिला था, किंतु सीता जी ने कहा कि यदि मेरे पति वन में रहते हैं तो मैं राज का सुख भोग नहीं कर सकती। और रामचंद्र भगवान के साथ सीता जी चली। ये दिल वाले आदमी से काम हो सकता है, अन्यथा इतना साथ कोई दुख में दे नहीं सकते। दिल वाला आदमी दुख में साथ देता है। भाई लक्ष्मण भी ऐसे थे। लक्ष्मण को वनवास नहीं मिला था, किंतु लक्ष्मण ने कहा कि मैं भी आपके साथ आऊँगा। और इसलिए वाल्मीकि रामायण में लिखा है कि जब रामचंद्र भगवान चित्रकूट में विराजित थे, अपनी बाईं ओर सीता जी बैठी थी, सामने लक्ष्मण जी बैठे थे, और रामचंद्र भगवान ने कहा कि सीता जी जैसी पत्नी साथ में हो और लक्ष्मण जैसा भाई साथ में हो तो चौदह वर्ष तो क्या पूरी जिंदगी वन में रहना पड़े तो भी दुख नहीं लगता है। तो दिल वाले आदमी दुख में साथ देते हैं, दिल वाले आदमी समर्पण कर सकते हैं। तो हम भी हमारे जीवन में सीता जी लक्ष्मण जैसे दिल वाले बने, यही भगवान से प्रार्थना। जय हिंद, जय भारत, जय स्वामीनारायण।
सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Sadhna gold को और पाएं वीडियोस सबसे पहले। bell icon दबाना ना भूलें।